हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि इंट्राडे ट्रेडिंग में हम कैसे BREAKOUT को आसानी से FIND कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हम BREAKOUT FIND करेंगे स्पेशली निफ्टी और BANK NIFTY में BREAKOUT आप कैसे आसानी से FIND कर सकते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग में, वो यहाँ पे हम सीखेंगे। मैक्सिमम लोग जो गलती करते हैं वो BREAKOUT आइडेंटिफाई करने में गलती करते हैं। कई लोग काफ़ी लेट BREAKOUT को आइडेंटिफाई करते हैं और कई लोग BREAKOUT को आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाते हैं। और बहुत सारे लोग ज़बरदस्ती का BREAKOUT FIND करते हैं, यानी कोई पार्टिकुलर लेवल एक ब्रेक कर दिया तो उसको हम BREAKOUT मान लेते हैं, फिर उसके बेसिस पे हम ट्रेड कर लेते हैं। तो ऐसा नहीं करना है आपको। रियल मायने में BREAKOUT क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, और कब हमें छोटे मोटे BREAKOUT के लिए नहीं जाना, यानी छोटे मोटे जो अपसाइड मूव दिखा रहा है उसको हम BREAKOUT नहीं मानेंगे। तो रियल मायने में BREAKOUT है क्या और कब हमें पता चलेगा कि BREAKOUT दिया है, वो सब हम FIND करेंगे स्पेशली निफ्टी और BANK NIFTY में। चलिए सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका निफ्टी का फाइव मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। सबसे पहले यहाँ पे हम टाइम फ्रेम के ऊपर ही बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम बात करें इंट्राडे ट्रेडिंग के ऊपर। तो अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आप फाइव मिनट या फिर फिफ्टीन मिनट, यही दो टाइम फ्रेम का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके अलावा आपको इससे बाहर नहीं जाना। अगर आप डेली चार्ट या फिर आवरली चार्ट का इस्तेमाल करते हैं तो उसके बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं। आप स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं। वीकली बेसिस पे जो एक्सपायरी आता है निफ्टी और BANK NIFTY में, आप उसके बेसिस पे ट्रेड कर सकते हैं। यानी अगर आपका थ्री टू सेवन डेज का टाइम पीरियड है या फिर उससे ज़्यादा है तो फिर आप डेली चार्ट और आवरली चार्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इंट्राडे के लिए अगर आपको करना है तो फाइव मिनट या फिर फिफ्टीन मिनट, इसी दोनों में से कोई एक चार्ट का इस्तेमाल करना होगा। और मैक्सिमम लोग फाइव मिनट प्रेफर करते हैं, इसलिए यहाँ पे हमने जो एग्जाम्पल लिया है वो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में ही एग्जाम्पल लिया है। तो सबसे पहले आपको क्या FIND करना है, सबसे पहले यहाँ पे हमें जो एक FIND करना है टाइमिंग, कब हमें ट्रेड करना है। फर्स्ट वन आवर, यानी नाइन फिफ्टीन में मार्केट ओपन होता है, नाइन फिफ्टीन से टेन फिफ्टीन, यानी फर्स्ट वन आवर में ही हमें ट्रेड इनिशिएट करना है। दूसरा, हमें यहाँ पे क्या FIND करना है, हमें यहाँ पे प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन FIND करना है, यानी प्राइस का कॉन्ट्रैक्शन होना चाहिए, धीरे धीरे प्राइस का मोमेंटम कम होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, उसके बाद हमें यहाँ पे एक पैटर्न को आइडेंटिफाई करना है।
और जब हमें पैटर्न मिल जाएगा तो इस पैटर्न के बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, हम आसानी से BREAKOUT को आइडेंटिफाई करते हुए इसके बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। ये जो मैंने आपको पैटर्न बताया है, कंडीशंस बताया, सारे कंडीशंस को एक एक करके सेटिस्फाई करवाना। सबसे पहले आपको पहले वन आवर में ही ये सारा कुछ काम करना है। उसके बाद आपको प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन FIND करना है, यानी प्राइस धीरे धीरे कम मूव करना चाहिए। उसके बाद पैटर्न एक FIND करना होगा, हमें पॉजिटिव पैटर्न FIND करना होगा। यहाँ पे आप लिख सकते हैं पॉजिटिव पैटर्न FIND करना होगा, क्योंकि हम BREAKOUT के लिए जा रहे हैं, ब्रेकडाउन के लिए नहीं जा रहे हैं। और अगर आप ब्रेकडाउन के लिए जा रहे हैं तो बस आपको कुछ नहीं करना है, पैटर्न निगेटिव FIND करना है, बाकी सारा काम वही रहेगा। फिर आप BREAKOUT के जगह पे यहाँ पे आप ब्रेकडाउन के लिए भी जा सकते हैं और उसके ऊपर हम सेपरेट वीडियो अलग से एग्जाम्पल लेके बताएंगे, जिससे आपको ये कॉन्सेप्ट और क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम सिर्फ BREAKOUT पे फोकस करेंगे। तो चलिए, सबसे पहला काम क्या है, 9:15 से लेके 10:15 के बीच में काम करना है। तो देखिए मार्केट ओपन हुआ है और ओपन होते ही पहला लोएस्ट पॉइंट ये बना जिसको हम L1 रख देते हैं, दूसरा लोएस्ट पॉइंट ये बना L2 रख देते हैं। अब यहाँ पे हम दोनों लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं। उसके बाद ये कैंडल फॉर्म होने के बाद ग्रीन कैंडल आपका यहाँ पे एक हाई बना है जिसको हम H1 डाल देते हैं, दूसरा है आपका यहाँ पे बना है जिसको हम H2 डाल देते हैं। इसके बाद इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए हम इस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। अब ये हमारा क्या बना, एक आपका ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। अब ये ट्रायंगल पैटर्न हमें क्या बताता है, अब ये हमें BREAKOUT या ब्रेकडाउन कुछ भी बता सकता है। यहाँ से अगर प्राइस इस लेवल को यानी हाईएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है इसको ब्रेक करके अगर ऊपर निकला तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके नीचे गया तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। यानी यहाँ पे हम ब्रेक डाउन और BREAKOUT दोनों के लिए जा सकते हैं। बस हमें इंतजार करना है प्राइस के ब्रेक होने का और बहुत जल्दी यहाँ पे प्राइस आपका लेवल्स को ब्रेक करके ऊपर निकलता हुआ दिखेगा। अब देखिए जैसे यहाँ पे प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, अब यहाँ पे एक और कंडीशन होना चाहिए कि प्राइस अगर ब्रेक करके ऊपर निकला है तो यहाँ पे आपका स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल बनना चाहिए। तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है। अब जैसे ये क्लोजिंग दिया उसके बाद अगला कैंडल ओपन होते इस लेवल के पास हम एकदम क्लियर कट एंट्री लेंगे। फिर इस कैंडल का जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो हमारे लिए एसएल के रूप में काम करेगा। और एसएल ध्यान रखना है कि पैटर्न के अंदर ही स्टॉप लॉस होना चाहिए, पैटर्न के बाहर नहीं होना चाहिए। अगर कैंडल आपका पैटर्न के बाहर ही ओपन होता है तो उससे प्रीवियस कैंडल का जो भी लोएस्ट पॉइंट है वो हमारा एसएल बनेगा। यानी स्टॉप लॉस हमेशा आपको पैटर्न के अंदर ही रखना है, तभी आपका एसएल सेफ रहेगा, अदरवाइज स्टॉप लॉस सेफ नहीं रहेगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो हम एंट्री कर रहे हैं, हम लेवल्स भी देख लेते हैं। हम 17,470 के आसपास यहाँ पे हम एंट्री कर रहे हैं और यहाँ पे जो हमारा एसएल बन रहा है वो 17,420 यानी हमारा एसएल यहाँ पे 50 पॉइंट का बनता हुआ दिख रहा है और यहाँ पे हम आसानी से 100 पॉइंट के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं, यानी 17,500 हमारा फर्स्ट होगा और इसके बाद 17,600 के टारगेट प्राइस के लिए भी हम ग्रेजुअली जा सकते हैं। उसके बाद प्राइस आपका ऊपर गया, 17,500 के लेवल को इमीडिएट हिट कर दिया और ये क्रूशियल लेवल है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग आना था तो यहाँ प्रॉफिट बुकिंग आया, कोई टेंशन वाली बात नहीं, हमारा एसएल काफ़ी स्ट्रिक्ट है और ज़्यादा रिस्क भी नहीं है। उसके बाद प्राइस आपका ऑल the way ऊपर साइड की तरफ गया है और मार्केट क्लोजिंग से देख सकते हैं कुछ टाइम पहले ये प्राइस आपका 550 से 560 करीब मूव कर रहा था। तो यहीं पे हम क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, हम ज़्यादा वेट नहीं करेंगे। यानी एनी how यहाँ पे लगभग हमें 80 टू 100 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से फ्यूचर्स में मिलता हुआ दिख जाएगा। और अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं तो यहाँ पे हमने क्या किया था, यहाँ पे हमने जो बाई साइड की तरफ एंट्री लिया था वो लिया था 17,470 के करीब। तो यहाँ पे हम 17,450 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं। यानी हमें जब भी बाई करना slightly in the money call options या फिर पुट ऑप्शंस को बाई करना प्रेफर करना है। और अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं और आप 17,450 के कॉल ऑप्शंस को इस पार्टिकुलर लेवल बाई करते हैं और यहाँ पे प्रॉफिट बुक करते हैं तो आप हाउ 50 टू 60 पॉइंट का प्रॉफिट ऑप्शन से भी मिलता हुआ दिख जाता है। तो इस तरीके से आप BREAKOUT को FIND कर सकते हैं और INTRADAY में ट्रेड कर सकते हैं, वो भी निफ्टी और BANK NIFTY में। और ये काफ़ी सिंपल सा तरीका है, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। बस आपको एक पैटर्न FIND करना फर्स्ट वन आवर में, अगर पैटर्न कोई दिखता है तो इस टेक्निक के बेसिस पे हम ट्रेड करेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो यहाँ पे आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप INTRADAY ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं या फिर फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में सीखना चाहते हैं तो हमने एक कोर्स डिजाइन किया है जहाँ पे आपको पूरा डिटेल से बताया गया, बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सारा कुछ बताया गया ऑप्शंस के बारे में। और वो सब कुछ कोर्स देखने के बाद आप एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं, खुद से अपना एफ एन ओ वाला ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। उस कोर्स को जाने के लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप equity2commodity को डाउनलोड करना पड़ेगा। आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड करके एक बार जरूर कोर्स को विजिट कीजिए। और हमने कोर्स इस तरीके से ज्वाइन किया है कि आप स्टॉक मार्केट को एज अ कैरियर के रूप में ट्रेड कर सकते हैं, कैरियर के रूप में देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और हम दूसरे एग्जाम्पल पे आना चाहेंगे। और दूसरा जो एग्जाम्पल हमने लिया है BANK NIFTY का लिया है, BANK NIFTY के फाइव मिनट के टाइम फ्रेम को ही देखना चाहेंगे। अब यहाँ पे जो हमने लिया है वो नाइनटीन्थ ऑफ सितंबर 2022 का एग्जाम्पल लिया है, यानी यहाँ पे हम लेटेस्ट एग्जाम्पल ले रहे हैं जिससे आपको इससे रिलेट करने में और आसानी होगी। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है। अब यहाँ पे प्राइस आपका गैप अप ओपन हो या फिर गैप डाउन ओपन हो, ये हमारे कोई काम का नहीं है, बस प्राइस ओपन होना चाहिए। और जो चार क्राइटेरिया मैंने आपको बताया वो चारों क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए। फर्स्ट वन आवर में ट्रेड लेना है, हमें कोई पैटर्न आइडेंटिफाई करना, पैटर्न के बेसिस पे हमें BREAKOUT आइडेंटिफाई करना और फिर उसके बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट करना है।
और एक और चीज़ है कि जब हम पैटर्न आइडेंटिफाई कर रहे हैं तो वहाँ पे हमें प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन दिखना चाहिए। इससे प्रीवियस एग्जांपल में मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन है कि नहीं। देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस आपका ज़्यादा मूव कर रहा है, यहाँ पे कम मूव कर रहा है, यहाँ पे और कम मूव कर रहा है, यानी प्राइस में हमें कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है, धीरे धीरे प्राइस आपका कम मूव कर रहा है। और ये पॉइंट FIND करना कंपलसरी है। अगर ये चीज़ हमें दिखेगा तभी हम ट्रेड करेंगे, अदरवाइज हम ट्रेड नहीं करेंगे, चाहे कोई भी कितना भी बेहतरीन पैटर्न हमें बनता हुआ देखे। क्योंकि प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन के बाद जनरली हमें क्या होता है, हमें एक ब्लास्ट देखने को मिलता है और वो ब्लास्ट आपका काफ़ी बिग होता है और उसके बेसिस से प्राइस आपका ज़बरदस्त मूव करता है। उसके बाद अगर हम बात करें दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं तो यहाँ पे देखिए प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन, सबसे पहले प्राइस में इतना मूव दिखाया, फिर आपका इससे कम मूव दिखाया, फिर इससे कम, फिर इससे और कम मूव दिखाया और उसके बाद फाइनली यहाँ पे हमें ब्रेक डाउन देखने को मिला है। तो देखिए हमने पहले एग्जाम्पल में BREAKOUT के लिए गया और दूसरे एग्जाम्पल हम यहाँ पे ब्रेक डाउन के लिए गए। तो बाकी कुछ नहीं करना, पैटर्न के बाद अगर ये लोअर पॉइंट को ब्रेक करके नीचे गया तो हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, नहीं तो बाई साइड की तरफ जाएंगे। और यहाँ पे आपका पहला हाई यहाँ पे बना था, दूसरा हाई यहाँ बना था, इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, ये लो बना है, दूसरा लो ये, तीसरा लो, इन सारे लो को ज्वाइन करते हुए हम यहाँ पे क्या किया, ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। तो इस तरीके से आपका सिमेट्रिक ट्रायंगुलर पैटर्न का फॉर्मेशन किया, यहाँ भी आपका ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। और यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री पे जाएंगे। अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा, इसके करीब आपका ओपन हुआ है तो यहीं पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे और जो लेवल्स हमारा होगा सेल साइड की तरफ जाने के लिए वो होगा seven forty thousand five thirty के करीब, यानी यहाँ पे जो हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं वो फोर्टी थाउजेंड फाइव थर्टी के करीब सेल साइड की तरफ जा रहे हैं। एस एल की अगर हम बात करें तो एस एल जो यहाँ पे हमें रखना होगा फोर्टी थाउजेंड सिक्स फोर्टी, यानी एस एल जो हमारा है वो लगभग सौ पॉइंट का एस एल है। और अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो यहाँ से हम सबसे फर्स्ट ये जो क्लोजिंग है प्रीवियस डे का, इसके आसपास जाएंगे जो कि आपका है फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड के करीब, यानी यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा वो दो सौ पॉइंट से ज़्यादा का है, यानी हम जो रिस्क रिवॉर्ड के बेसिस पे ट्रेड कर रहे हैं वो रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में है। एस एल सौ पॉइंट है और टारगेट दो सौ पॉइंट, यानी रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी काफ़ी हद तक हमारे फेवर मूव करता हुआ दिख रहा है। उसके बाद देखिए प्राइस आपका हमारे टारगेट प्राइस को आसानी से हिट कर दिया। यहाँ पे आप चाहो तो प्रॉफिट बुक करके निकल सकते, नहीं तो आप ट्रेडिंग एसएल के जरिए कंटिन्यू कर सकते हैं। प्राइस यहाँ से ऑल द वे लगभग आपका डेढ़ सौ पॉइंट का और डाउन साइड मूव दिखाया है, तो यहाँ पे हम अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप फोर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के पुट ऑप्शंस को बाइंग करना प्रेफर करते हैं तो इस तरीके से आप ऑप्शंस में भी ट्रेड इनिशिएट करके प्रॉफिट बना सकते हैं। ऑल द वे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिरा है, तीन सौ पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे लगभग मुझे ऑप्शंस में डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट का प्रॉफिट भी मिलता हुआ दिख जाएगा।
तो इस बेसिस पे आप BREAKOUT और ब्रेकडाउन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं निफ्टी और BANK NIFTY में, और इसके बेसिस पे आप INTRADAY ट्रेड कर सकते हैं। प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन और पैटर्न बनना चाहिए। अगर प्राइस में कॉन्ट्रैक्शन नहीं है तो वो BREAKOUT आपका फॉल्स भी हो सकता है, फिर आपको सतर्क रहने की जरूरत है। सो उम्मीद करते हैं जो मैंने आपको कंटेंट बताया वो आपको समझ में आ गया होगा। इस तरह के और क्रूशियल इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन नहीं दबाया तो प्लीज़ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।